अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हो unbox bawaji YouTube channel. दोस्तों आज की वीडियो unboxing करने वाले हैं dcode की latest device dcode Cygnal 3 Lite की। Dcode Cygnal 3 Lite में दोस्तों चार जी बी रैम है plus three G B extended RAM आपको मिल जाती है और sixty four G B internal storage है। प्राइस की बात करें तो 25,000 इसकी रिटेल प्राइस है, मार्केट में अवेलेबल है डिफरेंट कलर्स के अंदर। तो इसको unbox करते हैं आज की वीडियो में, देखते हैं कैसी डिवाइस है, क्या स्पेसिफिकेशन आपको मिलती है और साथ में आपको क्या एक्सेसरीज दी गई हैं। अगर आपको कोई भी स्मार्टफोन परचेज करना है, कोई पावर बैंक लेना है, एयरबड्स लेने हैं, कोई एसेसरीज परचेज करनी है, तो यहाँ पर मैं अपना नंबर डाल रहा हूँ व्हाट्सएप का, आप कांटेक्ट कर सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन में मेरे Whatsapp Group का भी लिंक मौजूद है, आप मेरा Whatsapp Group भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों unboxing कर लेते हैं, क्विक सी unboxing होगी, उसके बाद डिटेल से बात करेंगे cygnal 3 lite के बारे में। जी तो दोस्तों ये है dcode Cygnal 3 Lite का बॉक्स। dcode की ब्रांडिंग है, cygnal 3 lite लिखा गया, एक्चुअल डिज़ाइन दिखाया गया डिवाइस का। चार जमा तीन जी बी रैम और चौंसठ जी बी इंटरनल स्टोरेज है। तेरह मेगापिक्सल ए आई कैमरा को मेंशन किया गया। अवेलेबल कलर्स यहाँ पर ब्लू, ग्रीन, ब्लैक और पर्पल कलर आपको मिल जाएंगे। कुछ स्पेसिफिकेशन मेंशन की गई जो कि वीडियो के दौरान हम देख लेंगे। कलर की बात करें तो मॉर्निंग ब्लू कलर है cygnal 3 lite का। तो बॉक्स को जल्दी से कर लेते हैं अनरैप। तो दोस्तों बॉक्स हमारा अनरैप हो चुका है, बॉक्स को कर लेते हैं यहाँ से ओपन। तो कुछ इस तरह की पैकेजिंग हमें मिलती है। सबसे ऊपर हमें मिल जाता है वारंटी कार्ड cygnal 3 lite के लिए, इसको रखते हैं साइड पे। नेक्स्ट दोस्तों हमें मिल जाती है हमारी डिवाइस, इसको भी साइड पे रखते हैं। एक I M E sticker यहाँ पर मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर एक पिन दी गई है सिम ट्रे को निकालने के लिए, और यहाँ पर आपको मिल जाता है एक बैक कवर, इसको निकाल लेते हैं बाहर। ट्रांसपेरेंट बैक कवर है सिलिकॉन का और काफ़ी अच्छी क्वालिटी का ज़बरदस्त बैक कवर यहाँ पर आपको मिल जाता है। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पर हमें मिल जाती है चार्जिंग ब्रिक dcode की ब्रांडिंग के साथ। और रेटिंग की बात करें तो 5 वोल्ट 1.5 एम्पेयर वाली चार्जिंग ब्रिक दी गई है, जो कि 7.75 वाट पर आपकी डिवाइस को चार्ज करेगी। इसके अलावा यहाँ पर हमें मिल जाती है चार्जिंग केबल, इसको भी निकाल के देख लेते हैं कैसी क्वालिटी है और कौन सी केबल दी गई है यहाँ पर। तो टाइप सी वाली चार्जिंग केबल आपके यहाँ पर मिल जाती है और यहाँ पर हैंड फ्री भी इंक्लूडेड हैं। जी हाँ, dcode Cygnal 3 Lite के साथ में आपको मिल जाते हैं हैंड फ्री भी, इनको भी निकाल लेते हैं बाहर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इन एयर डिज़ाइन में वाइट कलर के काफ़ी खूबसूरत और अच्छी क्वालिटी वाले हैंड फ्री आपको मिल जाते हैं cygnal 3 lite के साथ में। तो ये था दोस्तों बॉक्स का कंटेंट, इनको करते हैं साइड पे। अब आ जाते हैं अपनी डिवाइस की तरफ। ये है जनाब dcode Cygnal 3 Lite और ये है इसका ब्लू कलर। बैक साइड पे एक स्टिकर लगा हुआ है, इसको मैं यहाँ से रिमूव कर लेता हूँ। जी तो स्टिकर मैंने रिमूव कर लिया, देख सकते हैं आप कलर काफ़ी ज़बरदस्त सा डिज़ाइन है और मैट फिनिश के साथ है। यहाँ पर फिंगरप्रिंट वगैरह नहीं लगेंगे। डिज़ाइन आपके सामने है दोस्तों। डिवाइस को मैं जल्दी से ऑन कर लेता हूँ और इसको करता हूँ सेटअप और उसके बाद मिलते हैं।
जी तो दोस्तों unboxing आपने देख ली dcode Cygnal 3 Lite की। सबसे पहले डिज़ाइन की अगर बात करें तो बिल्कुल सिमिलर डिज़ाइन है। Cygnal 3 को हमने रिसेंटली unbox किया था, सेम वैसा ही डिज़ाइन है, लुक बिल्कुल वैसा ही है। बैक साइड पे लाइनिंग है थोड़ी और मैट फिनिश के साथ है, फिंगरप्रिंट वगैरह इतने नहीं लगते हैं, लेकिन इतना ज़्यादा प्यारा नहीं लगा, प्रीमियम फील नहीं दे रहा है। थोड़ा ऐसा लग रहा है जैसे जो प्लास्टिक यहाँ पर यूज़ की गई है वो बड़ी चीप क्वालिटी की प्लास्टिक है, तो थोड़ा फिनिश का इशू है, फिनिश इतनी अच्छी नहीं है इसकी, थोड़ा मज़ीद बेहतर किया जा सकता था। डिफरेंट कलर्स में अवेलेबल है, ये ब्लू कलर है इसका, इसके अलावा ब्लैक, ग्रीन और पर्पल कलर में cygnal 3 lite आपको मार्केट में मिल जाएगा। फिजिकल ओवरव्यू की अगर बात कर लें तो इस साइड पे आपको पावर बटन और वॉल्यूम रॉकर कीज मिलती हैं। साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर यहाँ पर दिया गया है। ऊपर की तरफ कुछ नहीं है। इस साइड पे सिम ट्रे है, फुल फ्लैश सिम ट्रे आपको मिलता मिल जाती है। डुअल सिम के साथ आप माइक्रो एसडी कार्ड का यूज़ कर सकते हो। नीचे थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक है, माइक है, टाइप सी की पोर्ट है और स्पीकर ग्रिल दी गई है। बैक साइड पे ट्रिपल कैमरा सेटअप है, साथ में एलईडी फ्लैश है, dcode की ब्रांडिंग है और फ्रंट साइड पे आपको ड्यू ड्रॉप नॉच वाला डिस्प्ले यहाँ पर मिल जाता है। तो ये था फिजिकल ओवरव्यू। अब बात करते हैं कुछ स्पेसिफिकेशंस की। सबसे पहले बात करते हैं जनाब डिस्प्ले की। 6.5 इंच का एक आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले यहाँ पर लगाया गया। ड्यू ड्रॉप नॉच वाला डिस्प्ले है, 720 पिक्सल्स के रेजोल्यूशन आपको मिलते हैं और सिंपल 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, हाई रिफ्रेश रेट यहाँ पर आपको नहीं दिया गया। ब्राइटनेस की बात करें, ब्राइटनेस ठीक ठाक लगी है मुझे, आउटडोर इंडोर में कोई इतना ज़्यादा इशू नहीं है। इसके अलावा टच रिस्पॉन्स काफ़ी ज़बरदस्त लगा, काफ़ी अच्छा टच रिस्पॉन्स आपको मिल जाता है और मल्टीमीडिया का एक्सपीरियंस भी आपको ठीक ठाक यहाँ पर मिल जाता है। थोड़ा सा जो है ना बेहतर किया जा सकता था, रिफ्रेश रेट ज़्यादा किया जा सकता था और थोड़ा रेजोल्यूशन को बेहतर किया जा सकता था, आ, लेकिन प्राइस के हिसाब से अगर आप कंपेयर करें तो डिस्प्ले मुझे ठीक लगा है dcode Cygnal 3 Lite का। कलर्स वगैरह ठीक निकल कर आते हैं और ख़ास तौर पर टच रिस्पॉन्स ठीक है, इतना ज़्यादा कोई इशू नहीं है और ब्राइटनेस भी आपको ठीक ठाक मिल जाती है। तो ओवरऑल अगर देखें प्राइस के लिहाज से जिस प्राइस में डिवाइस लॉन्च की गई है 25,000 में, मेरे ख्याल में ठीक है, डिस्प्ले आपको ठीक ठाक मिल रहा है। कैमरास की अगर बात कर लें तो दोस्तों रेयर में ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया, 13 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा है और फ्रंट कैमरा यहाँ पर सिर्फ 5 मेगापिक्सल का आपको मिलता है। कैमरास की क्वालिटी की अगर बात करें तो नॉर्मल सी क्वालिटी है, इतनी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी मुझे नहीं लगी है। फोकस का थोड़ा इशू रहा है रेयर कैमरा से, जो है अगर कोई इमेजेस आप क्लिक करते हो तो फोकस थोड़ा जो है ना, ये फोकस हंटिंग जिसको बोलते हैं वो काफ़ी ज़्यादा करता है, फोकस करने में थोड़ा टाइम ज़्यादा लेता है। बाकी नॉर्मल सी इमेजेस हैं, इतनी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी की इमेजेस आपको नहीं मिलेंगी। फ्रंट कैमरा की भी इतनी ज़्यादा हाई क्वालिटी की इमेजेस नहीं है, 5 मेगापिक्सल का सिर्फ कैमरा, तो नॉर्मल सी डिसेंट सी इमेजेस आपको मिल जाएंगी, इतनी ज़्यादा हाई एक्सपेक्टेशंस आप नहीं रख सकते। बाकी कुछ इमेजेस मैंने क्लिक भी की हैं, यहाँ पर मैं आपको शो भी करवा रहा हूँ साथ के साथ, आप खुद भी देख सकते हैं, कंपेयर कर सकते हैं आपको इमेज क्वालिटी कैसी लग रही है।
कलर एक्यूरेसी ठीक लगी है, कलर्स ठीक निकल कर आते हैं, लेकिन थोड़ा सा बस फोकस का इशू मुझे ज़्यादा लगा इसके अंदर। फोकस हंटिंग बहुत ज़्यादा करता है, फोकस करने में थोड़ा टाइम ज़्यादा लेता है। बाकी आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको इमेज की क्वालिटी कैसी लगी है, आप जो है इसको कंसीडर करोगे या नहीं करोगे, आपके कमेंट्स का मैं वेट करूंगा। तो ओवरऑल मुझे कैमरास की क्वालिटी नॉर्मल लगी है, इतनी ज़्यादा अच्छे क्वालिटी के कैमराज cygnal 3 lite में आपको नहीं मिलेंगे। Dcode Cygnal 3 lite के दोस्तों यूआई की अगर बात करें तो स्टॉक एंड्रॉयड वाला जो है यूआई आपको मिलता है यहाँ पर। एंड्रॉयड 13 बेस्ड है, आउट ऑफ the box आपको एंड्रॉयड 13 का सपोर्ट मिल जाता है, लेटेस्ट एंड्रॉयड वर्जन है। इसके अलावा चार जी बी रैम है यहाँ पर, प्लस थ्री जी बी तक आप रैम एक्सटेंड भी कर सकते हो, मतलब सात जी बी वाला चूरन। और इसके साथ में sixty four G B internal storage आपको मिलती है, माइक्रो एस डी कार्ड का सपोर्ट भी है। मज़ीद आप अगर स्टोरेज इंक्रीज़ करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। चिपसेट की बात कर लें तो स्प्रेडट्रम का यहाँ पर चिपसेट लगाया गया S C nine eight six three A power V R G E eight three double two के जी पी यू के साथ। और एंटूटू स्कोर की अगर बात करें तो तकरीबन एक लाख पंद्रह, एक लाख सत्रह हज़ार के करीब जो है एंटूटू स्कोर आपको मिलता है। इसके अलावा C P U, G P U, memory और यू एक्स का स्कोर आप लोगों के सामने है। पाँच हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी यहाँ पर दी गई है, लेकिन फास्ट चार्जिंग सपोर्ट आपको यहाँ पर नहीं मिलती है। दस वॉट की चार्जिंग भी नहीं मिलती, seven point seven five watt वाला चार्जर आपको बॉक्स में मिलता है। तो चार्जिंग टाइम थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा, आप इसको चार्जिंग करने लगेंगे तो काफ़ी टाइम लेगा चार्जिंग होने में। थोड़ी ज़्यादा चार्जिंग, फास्ट चार्जिंग देनी चाहिए थी। अब जो टाइम चल रहा है तकरीबन अठारह वॉट तक तो बनती थी कि अठारह वॉट का फास्ट चार्जिंग यहाँ पर आपको इंक्लूड किया जाता, लेकिन यहाँ पर seven point seven five watt का चार्जर आपको मिलता है। तो चिपसेट भी इतना कोई ख़ास नहीं है, नॉर्मल यूज़ के लिए ठीक है, लेकिन थोड़ा आपको तंग कर सकता है अगर आप थोड़ा इसको मतलब इसके ऊपर थोड़ा बर्डन ज़्यादा डालते हो तो आपका फ़ोन हैंग वगैरह का इशू भी कर सकता है और हीट अप भी हो सकता है। तो ज़्यादा अच्छा चिपसेट यहाँ पर आपको नहीं मिलता और कैमरा की क्वालिटी भी मुझे इतनी ज़्यादा पसंद नहीं आई है। प्राइस के हवाले से ठीक है, टाइप सी की पोर्ट आपको मिल जाती है, ये एक अच्छी चीज़ है। काफ़ी लोग जो है ना सिर्फ इसी से खुश हो जाते हैं कि टाइप सी की पोर्ट है। तो ओवरऑल डिवाइस दोस्तों पच्चीस हज़ार रुपये में इस टाइम पे चार चौंसठ आपको प्रोवाइड कर रही है। लुक वाइज ठीक है, डिसेंट लुक आपको मिल जाता है। बाकी कंप्रोमाइज़ हैं काफ़ी जगह पर, कैमरास के अंदर फास्ट चार्जिंग नहीं है, डिस्प्ले में कोई एक्स्ट्रा फीचर आपको यहाँ पर नहीं दिए जा रहे हैं, तो कुछ थोड़े बहुत कंप्रोमाइज़ हैं, लेकिन फिर भी कंसीडरेबल है पच्चीस हज़ार रुपये में। और डिस्काउंट के बाद आपको थोड़ा और भी यहाँ पर कम प्राइस में ये मिल सकती है डिवाइस। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो, कैसी लगी ये डिवाइस आपको कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपको डिवाइस परचेज़ करनी है या कोई भी एसेसरीज परचेज़ करनी है तो नंबर मैं यहाँ पर दे रहा हूँ और मेरे व्हाट्सएप का ग्रुप का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो आज के लिए दोस्तों इतने, वीडियो को लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, अल्लाह हाफिज़।